तो भाई आचुका है आपके सामने देश का सबसे बड़ा एलेक्ट्रिक लोडर एलेक्ट्रिक कारगो जिसमें आप एक टन बजन लोड करके आराम से दिन भर चला सकते हैं ऐसा लोडर आचुका है ऐसा एलेक्ट्रिक कारगो आचुका है लोहिया कमपनी का बित्रो यह लोहिया कंपनी का electric auto है electric loader auto है कारगो जिसे आब बोल सकते हैं छोटा हाथि छोटा हाथि के बड़ावर इसकी ताकत है देख सकते हैं इतनी बड़ी गारी है और यह दिल्ली के प्रकती मैदान में showcase किया गया है बहुत ही जल्द आपको रोट के उपर दोड़ते ही मिल जाएगा तो भाई इस वीडियो को पूरा देखे और पूरी जानकारी को समझे इसमें क्या-क्या फीचर है, क्या-क्या फेसलिटी है कीमत भाई इसकी चार लाख के आसपास होने वाली है और चार लाख में आपको एक सांदार छोटा हाथी मिलेगा जो कि एक चार्ज में पूरा दिन चलने वाला है तो यह एक बहुत ही सांदार लोहिया का एलेक्ट्रिक लोडर टेम्पू इसमें आपको दर्वाजे मिल जाएंगे दोनों साइड में यह देख सकते हैं बहुत ही बड़िया दर्वाजे के साथ में आती है यह ड्राइवर सीट के नीचे आपको इस्टेपनी रखे हुए मिल जाएगी सामने का जो सेटप है टोटल उसके जैसा है जैसे इसका पेसिंजर है यह चाभी ओन करते ही इसके मीटर में लाइट आ जाएगी मेटरी अभी इसकी फुल चार्ज है देख सकते हैं फुल चार्ज दिखा रहा है डेशबोट कापी अच्छा है एक बड़ा सा गलास है अंदर एक लाइट लगी हुई आपको दिख जाएगी इस द्राइवर सीट के पीचे में एक खिरकी मिलेगी इस परकार से गेस सेलेंडर का रखा हुआ आपको दिख जाएगा फायर वाला इस ट्राइवर सीट के नीचे मिल जाएगी यहाँ पर आपको पाने के बड़र टकने के लिए एक स्टेंड मिलेगा यह देख सकते हैं इस प्रकार से इसका गेट लॉक होता है तो मित्रो काफी ज़्यादा साइज है इस इलेक्ट्रिक ओटो का बहुत ही बड़े साइज में है इसकी आज आपको फूरी जानकारी मिलेगी इसकी कीमत क्या है कितने देर में चार्ज होता है कितने किलोमेटर चलता है और लोहिया की आपको यहाँ पे बहुत सारी गारिया में दिखेंगी पेसेंजर में भी और यह पेसेंजर में एक यह खड़ी हुई है दूसरी आपको यहाँ पे मिलेगी एक यही रिक्सया लोडर है छोटा साइज यह भी आपको दिख जाएगा तो मित्रो जो इसका डाला है काफी बड़ा साइज में है बहुत ज्यादा इस्पेस आपको मिलने वाला है आप चाहे दूद का बिजनेस करें सबजी का करें या किराने का करें कोई भी काम आप इसमें बड़े आसानी से कर सकते हैं मजबूत बॉडी मिलेगी इसकी और काफी ज्यादा हाइट है इसका साइज क्या है हाइट क्या है यह हम आपको आगे की वीडियों में बताते हैं लेकिन काफी सांदर है और यह लाक वाला सिस्टेम है पूरी तरह से इस परकार से लाक होगा यह देखो यह अन्दर साइज का लोग होगा दोनों साइज उपर नीचे और यह बाहर से लाक होगा इस परकार से तो मित्रो इसके टायर काफी बड़े हैं बहुत बड़ी हैं आप इसको किसी भी उबर खावर या गाउं के रोड में कहीं भी आप इसे आराम से ले जा सकते हैं चेचिस इसका काफी हेवी चेचिस दिया गया है और इसमें जो इसका suspension system है काफी सांदार है मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ यह देखो आप यहाँ पे देखेंगे तो आपको पट्टे नहीं मिलेंगे इसमें सोकर का इस्तिमाल किया गया है और यह हेवी वाले जो सोकर रहती है इसका चेचिस काफी बड़ा है यहाँ पे इसका बैटरी का setup मिल जाएगा यह देख सकती है यहाँ पे इसकी बैटरी मिलेगी गाड़ी की काफी हाइट है डाले का जो इसका size है लगबग साड़े 6 फीट के आसपास है और साड़े 4 फीट के आसपास इसकी चोड़ाई है सामने से आप देखेंगे तो काफी हाइट में मिलेगा बहुत ही बड़ा इसका जो कंटीनर है वो दिख रहा है और आज के डेट में जिस प्रकर से पेट्रोल डीजल गैस महेंगे होते जा र माला है बहुत सारे भाई लोग परिशान रहते हैं डीजल वाली जो गाड़ियां चला रहे हैं पुराने गाड़ियां चला रहे हैं उन लोगों को बदलना पड़ेगा और एलेक्ट्रिक गाड़ी और एलेक्ट्रिक आटो के बारे में उन्हें सोचना पड़ेगा क्योंकि मितनों एलेक्ट्रिक आटो रिक्षा ऐसी है जिसमें आपको कम से कम बजट में जादा से जादा प्रोफिट होता है तो भाई ये चार घंटे में चार्ज होने वाली एलेक्ट्रिक आटो रिक्षा है चार घंटे में 0 से 100 परसेंट ये चार्ज होगी और चार घंटे में चार्ज होने के बाद में 150 किलो मीटर चलेगी जो इसकी बेटरी की वरेंटी है ये आपको मिलने वाली है तीन साल की बाकी मोटर चार्जर कंट्रोलर की वरेंटी आपको मिलेगी एक साल की इसकी जो टोप स्पीट है 55 प्लेस है तो मित्रो गारी काफी सांदार है बहुत बढ़ी है लगी आप लोगों को कैसी लगी कमेंड करें और आपको किस वारे में इंक्वारी चाहिए आप एक पेसेंजर भी है यह ए रिक्षा है फोर प्लेस वन वाली इसका टायर आप देखेंगे काफी बड़ा मिलेगा है आपको देख सकते हैं लगबाग 12 इंज का टायर है साइज बहुत ही बढ़ी है है हेडलाइड मिलेंगे आपको दोनों साइड में डेसबोर्ड भी आपको काफी सांदार मिलने वाला है और यह सीड भी काफी बढ़ी है बहुत मस्त लग रही है दोनों साइड में तो मित्रों मुझे उम्मीद है कि वीडियो आपको पसंद आई होगी दी गई जानकारी आपके समझ में आ गई होगी तो को इसे के साथ हम वीडियो को करते हैं खतम और मिलेंगे आपसे फिर कोई अगली वीडियो में नहीं वीडियो के साथ हैμεदो जब तक के लिए जै हिंद जै भारत